ओम शांती, ओम शांती, ओम शांती, 22 मार्च दो हसर बाइस प्रतह मुरली ओम शांती बापतादा मधुवन। आज के शिभगवान वाच, बाबाने कहा मीठे बच्चे, अगर बाब से मिलन मनाना हैं, पावन बनना हैं, तो सच्चे सच्चे रोहानी आशिक बनू। एक बाब के सिवाय किसी को भी याद ना करू। प्रश्ण हैं ब्राम्हन, जो देवता बनती हैं, उन ब्राम्हनों का पद देवताओं से भी उच्चा है, कैसे। उत्तर में बाबा ने कहा, ब्राम्हन इस समय सच्चे सच्चे रोहानी सोशल वरकर हैं, मनुशियों की रूहों को पवितरता योग का इंजक्शन लगाते हैं, भारत के डूबे हुए बेडे को, स्रेमत पर पार लगाते हैं, नरकवासी भारत को स्वर्गवासी बनाते तो इस समय के सेवा की प्रालब्ध भोगते हैं इसलिए ब्रामन देवताओं से भी उच्छ हैं गीत है हमारे तीर्थ नियारे ओम शांति बच्चों ने गीत सुना हम तो जीव आत्माएं हैं आत्मा और शरीर आत्मा को आत्मा और शरीर को जीव कहा जाता है शरीर धारन करने आती हैं पाट बचाती हैं शरीर के द्वारा तो आत्माएं आती हैं परमधाम, शांतिधाम, निर्वानधाम से कुछ भी बहुत सारे नाम है शांतिधाम की रहने वाली है इसलिए शांति की मांग करती है न हर पर तो आत्माएं आती हैं परमधाम से, यहां आकर यह व्यक्त जो दिखने वाला शरीर है सिधारन करती हैं, यह कर्म शेत्र है, जहां हम आकर शरीर के द्वारा आत्माएं पाट बजाती हैं, बाप कहती हैं मुझे भी पाट बजाना है, मैं तो पतितों को पावन बनाने आया हू इस समय इस पतित दुनिया में एक भी पावन नहीं है, पावन दुनिया में फिर एक भी पतित नहीं होगा, सत्यूग त्रेता पावन द्वापरकल यूग पतित, पतित पावन बाप ही आकर सबको शिक्षा देते हैं, हे आत्माएं तुमने शरीर के साथ 84 जन्मों का पार्ट पूरा किया, उसमें आधा समय दुख और आधा समय सुख आधा समय दुख पाया, पहले सुख फिर दुख आता है, तो दुख भी धीरे धीरे शुरू होता है, एक दम से ही शुरू नहीं हो जाता, अभी बहुत दुख है, अनुछ बहुत आपदाएं आने वाली हैं, अभी तो nothing है, बहुत कुछ, बाबा डराते नहीं है, बाबा तो सच्चाई से हमें जो रूबरू कराते हैं, पिर अगर हम आप ही उसे गलत समझें, इश्वरिय महावाक्यों पर प्रशन उठाएं, question mark लगाएं, तो फिर आपकी ही हानी है उसमें, तो बाब की कोई भी बातों पर question उठाने जैसा है ही नहीं, बाबा केते हैं अनुझ बहुत आपदाएं आने वाली हैं, इस समय सब भरश्चाचारी हैं, कोई कभी योग बाप के साथ नहीं है, आत्मा अपने को भूल गई है, आप बाबा केते हैं, खुद को भूल गए हैं, अब बाप बैठ समझाते हैं, जैसे आशिक माशुक होते हैं, जैसे देखो, बच्ची और बच्चा है, एक दो को बिल्कुल जानते भी नहीं हैं, दोनों की सगाई होने से फिर आशिक माशुक बन जाते हैं, कहीं भी बैठे रहेंगे, कितने भी काम में लगे रहेंगे, लेकिन उस एक की आद में तो बाब समझा रहे हैं, कि सगाई होते ही क्या होता है, आशिक माशुक बन जाते हैं, वह सगाई होती है विकार के लिए, विकारी पतित आशिक माशुक कहेंगे, दूसरे आशिक माशुक होते हैं, जो सिर्फ चहरों पर आशिक होते हैं, लेला मजनु, बाबा ने आज पर आशिक होते हैं, लेला मजनू, आदी एक दो की शकल देखते रहते हैं, वह विकार में नहीं जाते, काम करते करते माशुक सामने खड़ा हो जाएगा होते हैं, न सो लोगों की भीड में भी ऐसा लगता है जैसे वो सामने खड़ा है, कोई आपके बगल से गुजरेगा बो आप तो यहीं बैठे थे, लेकिन हम खोई हुए थे किसी और में न, तो इस तरह से आपने देखा है, बाबा केते हैं, काम करते करते सामने खड़ा हो जाएगा, जैसे मीरा के सामने कृष्न खड़ा हो जाता था, जहां भी देखो वहां उसे कृष्न ही कृष्न देखता था अभी यह है परमपिता परमातमा माशुक, जिसकी हम सब आतमाय आशिक बनी हैं, सब उनको याद करते हैं, आशिक बोध माशुक एक है, सभी का, सभी मनुश्य मातर उस एक के आशिक हैं, भगती करते हैं भगवान से मिलने के लिए, भगत होते हैं, आशिक भगवान हुआ म अब मिलन कैसे हो, तो सबका जो माशुक परमात्मा है वो आते हैं, यहां रहते नहीं हैं, आते हैं, अब तरित होते, अब आये हैं और कहते हैं, अगर तुम बच्चों को मेरे से मिलना है, तु निरंतर मुझे को याद करो, मेरे साथ योग लगाकर मेरे ही आशिक बनो, योग जुड़ने के लिए आपको संबंध होना, जब संबंध होगा, कुछ प्राप्तियां होगी, कुछ मिलेगा, कुछ मिलना होगा, तभी तो फिर उससे हम संबंध जोड़ेंगे, पहले जानने, पैचानने, फिर उसका संबंध भी समझ लें, फिर उसके वरसे को भी समझ लें, तो हमेशा उन से जुड़ कर रहना है, योग लगाना माना जुड़ना, तो योग लगा कर मेरे ही आशिक बनू, इस रावण राजिय में दुख ही दुख है, अभी इनका विनाश होना है, मैं आया हूँ तुमको पावन बनाने, तुम्हारा यह अंतिम चन्म है, इसलिए करो, तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे, धर्मराज के डंडों से भी छूट जाएंगे, वह निराकार पाप कहते हैं, मेरे लाडले बच्चे, अभी खयामत का समय है, सिर पर पापों का बोच्छा है, ना, कमालो धन तुम दुआओं का कि सब की खयामत आनी है, कमालो धन दुआ का ब कि सब की खयामत आनी है, समय यही है, कि सिर्फ और सिर्फ दुआ रूपी धन कमा कर रखेंगे, तो आगे आपके काम में आएगा, नहीं तो धन, जो स्थूल, शोहरत है, सुक्सुभिधाएं हैं, उससे कुछ भी हमारा फायदा नहीं होने वाला, आपके जितने अच्छे कर्म होंगे, उस कर्म के कमाई का ही आपको मिलेगा, और कुछ भी नहीं मिलेगा, तो बाप कह रहे हैं, सिर पर पापों का बोजा है, अभी पुर्णियात्मा बनना है, योग से ही विकर्म विदाश होंगे, और पुर्णियात्मा बन चाहेंगे, बाप कहते हैं 63 जन्म तुम रावड राज्य में पाप आत्मा थी, अभी तुमको पाप आत्मा से पुन्यात्मा बना है, बनाते हैं कौन भगवाना करके, देवताएं पुन्यात्मा हैं, पाप आत्माएं ही पुन्यात्माओं का पूझन करते हैं, अभी यह है अंतिम चन्म मर परना तो सबको है, तो क्यो न बर्सलेलेबैं, क्यो न पुण्याथमा बने? सबसे बड़ा पाप है विकार में जाना। विकारी पतित निर्विकारी को पावन कहा जाता है। सन्यासी भी पतित थे, तब तो पावन होने के लिए घरबार छोडते हैं। फिर जब पावन बनते हैं तो सब उनको माथा जुकाते हैं, पहले जब पतित थे तो कोई जुकते नहीं थे, यहां तो माथा आधी टेकने की बाद नहीं, बाप बच्चों को श्रेमत देते हैं, अपने को आत्मा समझो, हम यहां आए हैं, पाट बजाने लिए बाप की पास जाना हैं, अभी जिस्मानी तीर्थी यात्राइं से बंध होनी हैं, तुमको वापस घर, शांती धाम जाना हैं, जब यात्रा पर जाते हैं, तो यात्रा के समय पवित्र रहते हैं, जब हम कोई मंदिर के लिए जाते हैं, कहें भी ऐसे प्लेस में जाते हैं, पवित्र जन्म पवित्र रहते हैं फिर घर में आकर पतित बनते हैं वह हुए अलपकाल के लिए जिस्मानी यात्रा अभी तुमको रूहानी यात्रा सिखलाते हैं बाप कहते हैं मेरी स्रीमत पर चलने से तुम आधा कल्प अपवित्र नहीं बनेगे सत्योग में राधे कृष्ण की सगाई कोई पतित होने के लिए थोड़े ही होती है वहाँ तो पावन है योगबल से बच्चे होते हैं और योगबल से बच्चे धेर तो होंगे नहीं बाब कभी शेतानी नहीं करते क्योंकि वहाँ माया होती नहीं बच्चे अच्छे कर्म ही करेंगे वह कर्म अकर्म हो जाएंगी यहां रावड राजी में तुम्हारा कर्म भी कर्म बन जाता है या खेल बना हुआ है तुम सब कुमार कुमारियां आपस मैं भाई बहन हो शिप सवर्ग की बादशाही का, अब बापाकर, मेल फीमेल दोनों का योग अपने साथ लगाते हैं, आत्माय तो सब मेल या फीमेल को ऐसा नहीं है, आत्माय तो सब एक बराबर हैं, एक समान, एक बाप की संतान है, तो बाप कहते हैं कि ऐसा यहां नहीं है कि हम male को वर्षा मिलेगा और female को नहीं मिलेगा लोख एक जीवन में तो बच्चियों के लिए नहीं रहता ना बाप का वर्षा लेकिन आजकल role बन गया है कि सब को equal देना है तो यह तो बाद में हुआ आप कहते हैं कि यहां male female दोनों का योग अपने साथ लगाते हैं कहते हैं ग्रहस्त ब्रभार में रहकर पवित्र बनो यह बहादूरी दिखाओ एकठे रहते काम अगनी ना लगे यह न संभव है कि नहीं तो बाबा कहते हैं ऐसे रहकर दिखाया तो बहुत उच पद पाएंगे भिश्म पिता महा जैसा ब्रह्मचारी बनना है महनत है लोग समझते हैं यह बहुत मुश्किल है परन्तु यह युक्ति तो बाप ही सिखलाते हैं शिप भगवान बाच कृष्ण कोई भगवान नहीं है पोतो देविगुण बाला मनुश है ब्रह्मा विष्णु शंकर भी सुक्ष्म बतनवासी हैं ब्रह्मा का पद विष्णु से उच है जैसे ब्रामणों का पद देवताओं से भी उच है क्योंकि इस समय तुम रोहानी सोशल बरकर हो मनुशे की रूह को पवित्रता योग कांजक्षन लगाते हो तुम ही इस भारत को स्वर्ग बनाते हो इसलिए बनाने वालों की महिमा चास्ती है भल तुम ही देवता बनती हो पर अन्तु इस समय तुम ब्रामण बन सेवा करते हो देवता रूप में सेवा नहीं करेंगे वहां तो तुम राज्जी करेंगे तुम्हारी सेवा है नर्कवासी भारत को स्वर्गवासी बनाना इसलिए बन्दे मातरम कहा जाता है शिवशक्ती सेना ममा की शेर पर सवारी दिखाते हैं जगतमबा की परंतु ऐसे है नहीं तुम शेरनिया हो क्योंकि तुम पाँच विकारों पर जीत पाते हो भारत को स्वर्ग बनाते हो या उच्छ सिवा हुई न इसलिए शक्तियों के मंदिर बहुत हैं मुख्य है एक शक्ति देने वाला है शिव बाबा महिमा सारी उनकी है फिर जो जो मददगार है उन्हों का भी नाम है मेल्स पांडवों को भी महारती कहा जाता है मेल फीमेल दोनों चाहिए प्रबरती मार्ग है न कभी भी कोई बिकारी गुरु नहीं करन चाहिए ग्रहस्ति को गुरु करना तो कोई फायदा ही नहीं है ग्रहस्ति अत्वा पतित मिला पतित को वह कभी भी पावन बना ना सके सन्यासियों के फॉलवर्स अपने को कहलाते हैं परन्तु कुछ सन्यासि नहीं बने तो यह भी जूठा है जूठ हुआ आजकल तो ठगी बहुत है ग्रहस्ति गुरु बनकर बैठ जाते हैं पवित्रता की बात उठाते नहीं यहां तो बाप कहते हैं पवित्र बनो तो बच्चा क्या लाओ पाबन बनने विगर तो राजाई नहीं मिलेगी तो बाप से योग जरूर लगाना है फिर जो जिसको मानने वाले हैं नहेंगे धर्मिस्थापक गुरु है तो देवता कैसे हो सकते देवता होते हैं सतियोग में वहां सुख बहुत है और धर्म वालों को स्वर्ग के सुख का मालूम नहीं स्वर्ग में होते ही हैं भारतवासी बाकी तो बाद में आते हैं जो जो देवता बनने होंगी वही बनें इस समय पूझते हैं देवताओं को, लक्षमी नारेन को और अपना धर्म हिंदू कह देते हैं, क्योंकि पते तो अपने पवित्र धर्म को भूल हिंदू कहलाते हैं, अरे तुम देवी देवता धर्म के हो, फिर अपने को हिंदू क्यों कहलाते हो, हिंदू कोई धर्म नहीं है परंतु गिर पड़े हैं, अब ऐसे आप यूरोप चाहेंगे तो वहां के लोग ए कहेंगे कि हमारा तो धर्म European है, ऐसे नहीं कहते हैं, तो ये तो हम भूल गए हैं अपना जो आदी सनातन डेवी देवता धर्म था, इसलिए फिर हिंदु रख दिया है, तो बाप समझाते हैं परंतु गिर पड़े हैं, देवता हैं तो बहुत थोड़े हैं बाबा कहते हैं, अब थोड़े छोटा जाड़ होगा ना आदी में बहुत छोटा जाड़ है, जो आकर यहां शिक्षा लेते हैं, वही मनुष्य से देवता बनते हैं, थोड़ी शिक्षा लेंगे, तो साधार प्रजा में आएंगे, बाप का बनने से विज्रेमाला में आएंगे, अब तो रूहानी आशिक माशुक बनना है, सत्यूग में जिस्मानी बनेंगे, कल्यूग में भी जिस्मानी, अब संगम यूग पर रूहानी आशिक बनना है, एक माशुक का, बाप कहते हैं, मुझे याद करते रहो विकार में जाने से सोगोना दंड पढ़ जाएगा गिर जाते हैं तो लिखना चाहिए कि बाबा हमने काला मौ कर दिया बाप कहते हैं बच्चे अब तुमको गोरा बनना है कृष्ण को श्याम सुंदर कहते हैं उनकी आत्मा इस समय काली हो गई है फिर ज्यान चिता पर बैठ गोरी बन जाएगी 21 जन्मों के लिए सुंदर बन जाएगी फिर श्याम बनेगी वापस यह श्याम और सुंदर का खेल बना हुआ है श्याम से सुंदर बनने में एक सेकंड सुंदर से श्याम बनने में आधा कल्ब लगजाता है, आधा कल्प श्याम तो आधा कल्प सुंदर, एक मुसाफिर है शिप बाबा, बाकि सब सजनिया हो, हो गई काली, सजनिया क्या हो गई, काली हो गई, शिप बाबा कौन? एक ही मुसाफिर है जो एवर प्योर रहता है, है न, पारलोक एक बाप, बाकी सब सजनिया हो गई काली, हसीन सुन्दर बनाने के लिए तुमको योग सिखलाते हैं, सत्योग में फोस्ट क्लास नेचरल ब्यूटी रहती है, क्योंकि पांच तत्व सत्व प्रधान होने से शरीर पर सुन्दर बनते हैं, यहां तो आर्टिफिशियल ब्यूटी है, है कि न, बाप कहते हैं, पवित्रता तो बहुत अच्छी है, बाबा के पास बहुत आते हैं, पवित्रता की प्रतिक्या करते हैं, परन्तु कोई फेल हो जाते हैं, कोई पास हो जाते हैं, यह है इश्वरि mission, डूबे हुए भारत को salvage करना, भारत का बेड़ा रावर ने डूबाया, डूबे होया है तो राम आकर बार करते हैं तुम्हारी बुध्धी में हैं कि हम स्वर्ग में जाकर हीरे जवाहरों की मेहल बनाएंगे, यह शरीय छोड प्रिंस प्रिंसस बनेंगे, जो बच्चे होंगे उन्होंके ही ऐसे ख्यालात चलेंगे, यह है इश्वर्य दरवारत्व, इश्वर्य फामली गाते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे, तो फामली हो गई न, इश्वर है दादा, ब्रम्हा है बाबा तुम हो भाई बहन, दाडे का वर्सा, बाब के दोरा मिलता है न, तो तुम हो गए भाई बहन, स्वर्ग का वर्सा तुम दाडे से लेते हो फिर तुम गवाते हो फिर बाबा देने आते हैं तुम प्रक्टिकल में बाब के बने हो, वर्सा लेने के लिए, ब्रह्मा के बच्चे शिव के पोत्रे हो, प्राक्टिकल में, तो इनको इश्वरी दरवार भी कहते हैं, इश्वरी कुटुम्ब भी कह सकते हैं चोटा सा संसार आच्छे, मीठे मीठे, सीखी लाधे बच्चों अप्रती, मात पिता, बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉनिक रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता, बाब दादा को याद प्यार और गुड मॉनिक शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा प्यारे बाबा सबका साथी सबका सहारा धारणा के लिए मुख्य सार पहला बाबा ने कहा ज्यानचिता पर बैठ संपूर्ण पावन गोरा बनना है आत्मा को क्या करना है विकारों से मुक्त करना है पुन्य आत्मा बनाना है तो ज्यानचिता पर बैठ संपूर्ण पावन गो इस beauty को धारण कर बाप का बच्चा कहलाने का हकदार बनना है। दूसरा, इस कयामत के समय में सिर्पर जो पापों का बोज़ा है, उसे एक बाप की याद से उतारना है, पुन्यात्मा बननी के लिए श्रिष्ठ कर्म जो है करना है। वर्दान आज का बाबा का बहुत ही प्यारा वर्दान है, कम माइंड स्वरूप की स्परती द्वारा, कम माइंड सेवा करने वाले सफलता मूर्थ भव। जैसे शरीर और आत्मा कम माइंड है, जब तक शरीर आत्मा के साथ कम माइंड है, तभी तक चलाय मान है, तो इसी तरह ऐसे भविष्य विष्णू स्वरूप कम माइंड है, ऐसे बाप और हमात्मा कम माइंड है, इस स्वरूप की स्मृति में रहकर स्वा सेवा और सर्वात्माओं की सेवा साथ साथ करो तो सफलता मूर्द बन जाएंगे। ऐसे कभी नहीं कहू कि सेवा में बहुत बिजी थे, इसलिए स्वा की स्थिति का चार्ट ढीला हो गया, ऐसे नहीं जाओ, सेवा करने और लोटो तो कहो माया आ गई, मूड ओफ हो गया, डिस्टरब हो गया, सेवा में व्रद्धी का साधन ही है, स्वा और सर्व की सेवा कम हो, आज का स्लोगन है, हद के इक्षाओं की अविद्या होना ही महान संपत्तिवान बनना है, मैं और मेरा बाबा, मैं और मेरा बाबा, मैं और मेरा बाबा, बाप समान आत्मा बाप के साथ कम माइंड हो करके बाप को साथ साथ रखना मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य निराकारी दुनिया और साकारी दुनिया का विस्तार स्वयम परमात्मा द्वारा हम जान चुके हैं कि एक है निराकारी दुनिया दूसरी है साकारी दुनिया, अब नेराकारी दुनिया को कहते हैं ब्रम्हांड अर्थात अखंड जोति महातत्व जो हम आत्माओं का और पर्मात्मा का निवास्थान है उस नेराकार दुनिया से ही परमात्मा हम आत्माओं को पाट बजाने लिए साकार श्रष्टी में भेजते हैं जैसे प्रम्हांड में आत्माओं का व्रक्ष है वैसे साकार श्रष्टी में आत्माओं का शरीर सहित व्रक्ष है जैसे जड़ ज़ाड का मिसाल देते हैं, कैसे ज़ाड की जड़े नीचे रहती हैं, वैसे मनुष्य श्रष्टी को भी उल्टा ज़ाड कहते हैं, क्योंकि मनुष्य श्रष्टी के ज़ाड की जड़े फिर उपर नीराकारी दुनिया में हैं, वहां भी हर एक धर्म का सेक्षन अलग-अलग है उस दुनिया में कोई सूर्य चांद का प्रकाश नहीं है, बल्कि वो दुनिया तुसकों अक्ना चोटी तत्वा है, जो कि तुस्की तत्व से अधी सुक्षुन है, जो भी हमें संसार में आकरते, देखते, सुनते हैं, छुकर के प्रस्षुस करते हैं, नहीं कि दुख की हल चल ना किसी के बातों की हल चल ना वहां कोई किसी तरह की परशानी ना कोई, क्योंकि आत्मा विल्कुल एक दम्युक्त है ना उधर जाकरके, तो बाप समझाते हैं कि कोई सूर्य चांद का प्रकाश नहीं, वह तो स्वयम अखंड जोती तत्व है, जो बिल्कुल स्थूल तत्वों से अती सुक्ष्म है, जैसे साकार श्रष्टी पांच तत्वों की बनी हुई है, आकाश, वायू, अगने, जल और प्रत्वी, उसमें भी प्रत्वी है स्थूल तत्व, उसमें सुक्ष्म है जल, उन उनसे सुक्ष्म तत्व है अगनी, उनसे फिर सुक्ष्म है वायू, फिर है आकाश तत्व, अब इन पांच तत्वों से भी अती सुक्ष्म यह अखंड जोती महा तत्व है, जो इस स्थूल श्रष्टी से उसपार निराकार दुनिया है, जहां फिर हमात्माय अंडे मिसल छोती बिंदू रूप में अपने परमपिता प्रमात्मा के साथ रहते हैं, तो प्रम्हांड से अलग है यह साकार श्रष्टी, ओम शैंति, शुक्रिया बाब दादा, शुक्रिया हमारता थाम एता IPCे, जहां के जह उनके, एता सकते हता रहते हैं, झालता। हमारता थालता है ।ो व्क जा एता है यह साकार फिंदू रूप में 616-15 अрीषटी